ज़्यादा Pension के मैटर में EPFO ने एक नया Circular जारी किया है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। आप सभी को पता है EPFO की तरफ से ज़्यादा Pension ज़्यादा Pension पाने वाले कर्मचारियों और Pension भोगियों को पेश पेश आ रही है कुछ समस्याएँ के बारे में एक Circular जारी किया गया है। इसमें तीन मुद्दों को स्पष्ट किया गया है। पहला, Higher Pension के लिए ज्वाइंट एप्लीकेशन जमा कराने के बाद क्या होगा। दूसरा, ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलती न होने पर क्या होगा। तीसरा, यदि एम्प्लॉयर यानी कंपनी ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म को मंजूर नहीं देती है तो फिर क्या होगा। ज़्यादा Pension पाने के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख तीन मई है। Circular के मुताबिक ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म जमा करने के बाद EPFO का फील्ड ऑफिस इसकी जांच करेगा। एक बार जब ज़रूरी दस्तावेज पूरी हो जाती है तो एम्प्लॉयर की ओर से वेतन वितरण प्रस्तुत कर दिया जाता है, तो इसे EPFO के पास उपलब्ध डेटा से सत्यापित किया जाएगा। डेटा सत्यापित हो जाने के बाद EPFO बकाया राशि की गणना करेगा और बकाया राशि जमा या हस्तांतरित करने के लिए आदेश पारित किया जाएगा। डेटा में मिसमैच होने पर क्या होगा? ऐसा हो सकता है कि EPFO के पास उपलब्ध डेटा और एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर तथा कर्मचारी की ओर ओर से दी गई जानकारी में कोई मेल ना हो। Circular से स्पष्ट किया जाए गया है कि बेमेल होने की स्थिति में EPFO की ओर से एम्प्लॉयर और कर्मचारी Pension भोगी सूचित किया जाएगा। सही जानकारी देने के लिए उन्हें एक महीने का समय दिया जाएगा। ज्वाइंट एप्लीकेशन फॉर्म कंपनी की ओर से अप्रूव नहीं है तब क्या होगा? ज्वाइंट एप्लीकेशन एप्लीकेशन फॉर्म अगर एम्प्लॉयर की ओर से अनुमोदित अनुमोदित ना होने की स्थिति में एम्प्लॉयर को अतिरिक्त सबूत या साक्ष्य मुहैया कराने का या किसी भी गलती को सुधारने का अवसर दिया जाएगा। ऐसा मौका एक महीने की अवधि के लिए होगा। इसकी सूचना कर्मचारियों को, Pension भोगियों को दी जाएगी। कई दिनों से ठप पड़ी है ई पासबुक की सेवा। आपको बता दें कि EPFO की ई पासबुक की सेवा पिछले कुछ दिनों से ठप पड़ी है। यूजर शिकायत कर रहे हैं कि वो पिछले कुछ दिनों से ई पासबुक प्राप्त नहीं कर पाए हैं और EPFO की वेबसाइट और इसके उमंग एप्लीकेशन की विशेषताएं काम नहीं कर रही हैं। कई यूजर सोशल मीडिया पर अपनी परेशानी साझा कर रहे हैं।
कि ई पासबुक का दस्तावेज है, एक दस्तावेज है जिसमें ईपीएफ, ईपीएस खातों के बारे में सही जानकारी होती है। इधर ईपीएफओ ने रकम जमा करने वाले सदस्यों से माफ़ी मांगी है और कहा है कि संबंधित टीम स्थिति की जांच कर रही है, सुधार के कुछ समय दे। जब लोगों ने ईपीएफओ के ट्विटर पेज को शिकायत के साथ टैग किया तो ईपीएफओ ने तुरंत जवाब दिया, स्थिति को जल्द ही ठीक कर लिया जाएगा, ऐसा कहना है ईपीएफओ का। तो यह काफ़ी बड़ी बात है जो ईपीएफओ ने किया है, जो कि मैंने आपके साथ साझा किया है इस वीडियो के माध्यम से।